तो मैंने बनाया है 90-20 by 1080 का एक composition जो की 11-12 second का है यहां मैं हर एक 2 second में एक mark लगा देता हूँ अभी new पर जाएंगे एक null object को यहां पर add कर देंगे और यह बहुत important layer वोनी वाली है तो इसे मैं कोई और अच्छा से rename कर देता हूँ जैसे की everything और साथ में इसका color भी मैं कुछ और रखोंगा जैसे की green ताकि यह अच्छे से नचराए अभी इस layer की position property को open करना और इस के stop watch पर click करके key frame add करना फिर हम जाएंगे सबसे last वाले marker पर मतलब की 10 second पर फिर मैं इस 960 वाले value को minus 5000 में change कर देता हूँ अभी मेरे पास एक background है इसे हम यहाँ पर add कर देते हैं फिर इस parent and link वाले option से मैं इसे everything पर connect कर देता हूँ करके मैं side लाता हूँ यह पूरी तर से cover हो जाना चाहिए अभी जो है यह background मुझे ठीक से दिखनी रहा है तो इस पर एक effect add करते हैं exposure and exposure की value को just 3 रख देना है अब pen tool select करना और यहाँ पर हमें एक line बनाना है उससे पहले पहले तो एक point बनाता हूँ फिर जैसे यह एक save player आ जाता है इसे parent and link वाले option से इस everything से connect कर दूँगा अभी सबसे last वाले marker पर चलते हैं और पहले जो point बनाया था screen पर उससे यहाँ जाकर खतम करते हैं तो हमारे पास बहुत लंबी line यहाँ पर बन आएंगे और इसमें trim path को silk करेंगे अब trim path पर जाते हैं and end की value को zero कर देता हूँ और साथ ही इसकी stop watch पर click करके key frame add कर देता हूँ अब हमें जाना है सबसे last वाले marker पर और इसकी value को 100% कर देना तो यह कुछ इस तरह से animate करेगा अब यह पहले marker पर चलते हैं और कुछ इस तरह का line बनाते हैं इसे left size से मैं trim कर दूँगा और जैसा हमने उस line के साथ किया था इसमें भी हम trim path को add करेंगे इसकी अंदर जाएंगे end की value को सुरू में zero रखना है और थोड़ा आगे जाकर लगबक एक second पर इसकी value को 100 कर देना है दोनों keyframes को select करो कुछ इस तरह का flow बनाओ औ अब जो मैंने ये line बनाया है उसे बार पर duplicate करना है और हर marker पर shift करते जाना है अभी जो है हम पहले marker पर हैं तो safe layer 1 को इस line से connect कर देंगे अभी second marker पर जाएंगे and safe layer 2 को भी इस line से connect कर देंगे उसी तरह से third marker पर जाकर layer 3 को भी and fourth marker पर जाकर layer 4 को connect करेंगे and last वाले को भी जैसे की करते हैं ऐसे तो मैंने वस everything वाले layer को सबसे important layer का था लेकिन अभी ये line जो है सबसे important line बन गया है मेरा मतलब सबसे important layer बन गया है अब एक काम करना ये सबी safe layer को select करना और you press करना जिससे इनके keyframe दिखने लगी and now इसे slide करते हुए आपको इस तरह से आगे ले जाना है कि इनका जो second keyframe है वो marker से parallel हो कुछ इस तरह से जैसे आप देख रहे हैं ये देखो जैसे कि सबी layer की second keyframe इन marker पर हमें सीधी और दिख रहा है next काम ये है कि हम इस line और everything को select करकी you press करते हैं फिर हर marker पर जाकर इस पर keyframe add करते हैं जिस तरह जैसे कि मैं कर रहा है अब इन सबी keyframes को select करेंगे और जो flow use करते हैं उसी flow को apply कर देंगे तो ये कुछ ऐसा लगेगा ये जो first line है ये कुछ जाड़े ही पहले ही शुरू हो जाता है तो एक काम करते हैं इसको मैं थोड़ा more करके side ले आता हूँ अब सही है अब इस line की property को फिर से open करते हैं और add पर जाकर इस बार मैं wiggle path को select करूंगा इस wiggle path वाले option पर आएंगे और size की value को मैं 20 कर दूंगा अब हम इसके stroke वाले option पर आते हैं इसके dashes के plus वाले icon पर दो बार click करूंगा जिससे यहाँ पर दो option आजाएंगे dash और gap तो उबर वाले की value मैं 30 कर देता हूँ and gap की value को 25 तो यह line कुछ इस तरह से दीखेगा अभी मेरे पास 5 pm के pngs है यह raw list मैं यहाँ सी 5 pm को add कूँँगा तो इसका मतलब पांचवे नंबर पर आएगा HD देवा गोड़ा इससे हम add करते हैं पहले marker पर सहीं से adjust करेंगे adjust करते ही आपको पता है क्या करना है इसे हमें इस line से जोड़ देना है अब second marker पर जाते हैं फिर है इंदर कुमार इसे भी सहीं से adjust करेंगे और इसे उस line से जोड़ देंगे अब third marker पर आते हैं इस पर है अटल विहारी इसे भी यहाँ add करेंगे और इस line के साथ connect कर देंगे फिर आते हैं मनमुहान सिंथ, इसे भी मैं यहाँ अजश्ड करता हैं, यहाँ dose कर हो। पर इन्टियन मोद ही आते हैं, फिर इने भी अज़स्ट करके कनेक्ट करेते हैं, फिर जैसे हमने कि इन से प्लियर्स को फोड़ा सा साइट किया था उनी तरह से इन PNGs को भी मैं साइट कर दूँगा ये बिल्कुल ही नीचे वाले की तरह होनी चाहिए अब सबसे पहले PNG पर आते हैं तो पहले Marker पर आकर इसके Position Property गो Open करेंगे यहाँ एक Key Framate करेंगे Now इसके Starting Point पर आते हैं और इसे कुछ नीचे की और ले जाते हैं यही काम मैं सारे PNGs पर करूँगा जैसे कि Second Marker पर आया इस Photo पर Position पर एक Key Framate किया Now Starting Point पर आते हैं इसे नीचे कर लिया और इसी तरह से सभी पर करना है अब इन सभी Key Frames को Select करेंगे और जो Flow यूज़ करते हैं उसी Flow को Apply कर देंगे तो यह कुछ इस तरह से उपर आएगा अब ही मैं Save Tool को Select करता हूँ और यहां एक एस तरह का से बनाता हूँ कि यह Photo पुरी तरह से Cover हो जाए इसे डूबिकेट करना और Second Marker की तरफ ले जाना ताकि यह Second Photo को भी Cover कर दी उसी तरह से सभी Photo के लिए करने हैं आपको Next काम जैसा कि हम पहले करते हैं Connect करने का तो पहले Marker पर आकर मैं इस पहले Shape को Select करता हूँ और इस लाइन से जोड़ देता हूँ इसरे Marker पर आएंगे दूसरे Shape को Set करके इसे लाइन से जोड़ देंगे और इसी तरह से पाकी तीन को भी करने हैं वो यह भी इनके साथ मोग करेगा कि आपको अजीब लग रहा होगा कि यह हमने क्या किया तो आगे देखते ही आप समझ जाएंगे पहले तो जो यह उपर और नीचे के Layer है मैं उन्हें एक साथ रख देता हूँ इन्हें एक ही खतार पर रखेंगे तो ज्यादा अच्छा दिकेगा और हमें असानी भी होगी अभी इस फोटो को सेलेक्ट करता हूँ और इस उप्सन कौन कर देता हूँ जिससे मेरे पास सीधर और भी उप्सन सा जाते हैं नाव यहान दो टाइप के थ्रेड हैं जो यह राइट पर हैं वो पेरेंट और लिंक वाले हैं और जो लेफ्ट वाले थ्रेड है यह ट्रेक्मेट वाला है तो हमें अभी ट्रेक्मेट वाले से काम है मैं इस फर्स्ट मार्कर पर आ जाता हूँ और इस फोटो को सेलेक्ट करके उसके उपर वाले सेप के साथ ट्रेक्मेट कर देता हूँ मतलब connect कर देना है ट्रेकमेट के यूज से फिर सेकेंड मारकर पर जाके उस वाले फोटो को उसके उपर वाले सेप के साथ connect कर देना है और ये चीज़ सभी में करना है तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा अब हम अपना में काम करते हैं इनकी डेट लिकना जब ये पी एम बने थे पहले तो मैं इनका लिंग देता हूँ और इसे साइंस से एड़स्ट कर देता हूँ और साथ में जो ये दो लेयर थे उनके साथ मैं इसे इस कतार पर रख देता हूँ तो ये अच्छा लगेगा और जैसे कि हमने हर लेयर के साथ किया था इनके साथ जमा जमा कर डूब्लिकेट करकर रख देंगे फिर से वही काम आ गया है लेयर को उनस लाइन वाले लेयर के साथ जोड़ने का पर अभी जो है बार पार लाइन से जोड़ना थोड़ा मुस्किल पढ़ रहा है तो ज़री नहीं है कि लाइन से जोड़ना हम इसे इस सेप के साथ भी जोड़ सकते हैं क्योंकि सेप आर्टरेडी लाइन से जोड़ा हुआ है तो इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि हम लाइन से जोड़े या इस सेप से जोड़े तो मैं इस text को इस नीचे वाले shape से connect कर देता हूँ वो ये देखो ये work कर रहा है ये भी इन सब के साथ मोग कर रहा है अब फिर से हम second marker पर जाएंगी और इस दूसरे text को इसके नीचे वाले shape के साथ connect कर देंगे इसी तरह से तीसरे marker पर जाएंगे, तीसरे text को इसके नीचे वाले shape से connect करना है, बाग की आप जानते हैं, तबी को करना है मैंने यहाँ एक चीज जो है mistake कि मैंने इन text को भी trim कर दिया, जो कि नहीं करना है, इने every time दिखना चाहिए, इस screen पर, तो इने वापस से हम इधर ला देते हैं, तबी यह अच्छा लगेगा अभी यह सबी चीज थोड़े से खाली-खाली से लग रहे हैं, मैं पहले तो इन text पर एक glow effect एट करता हूँ मैं इस glow की settings पर जाकर, इसका radius को 100 कर देता हूँ, और साथ में इसकी intensity को 0.7 रखते हैं अब इस glow को copy करना और इन बाकी सारे text पर apply कर देना, साथ ही जितने line बना हैं, उन पर भी यह effect पेस्ट कर देना और यह जितने पी PM के PNG से इन पर भी हम इस glow effect को पेस्ट कर देंगे बाकी किसी किसी PNG पर इसका असर कुछ जादा ही हो गया है, तो आप उसे adjust कर देना से कि यहाँ पर यह कुछ जादा ही white हो गया है, तो इससे हम कम कर देते हैं, और बाकी सभी पर भी आप सहीं कर लेजे अब सभी layer को select करो और इस option को on कर दो अब यह जो उपर की जगा है, यह थोड़ा खाली-खाली सा लग रहा है, तो एक काम करते हैं, यहाँ कुछ headline सा लिक देते हैं, जैसे कि Prime Ministers of India यहाँ से यहाँ तक के, इन पर भी glow effect एड़ कर देंगी और फिर इंतना सब होने के बाद इन सब को select करना है, और pre-compose कर देना है, प्री-compose होती है आपको पता है क्या करना होता है, आपको animation composer पर जाना होता है, उस effect को खोजना होता है, जो screen को थोड़ी सी wiggle करें, और यह वो effect है जिसकी हम बात करते हैं, तो इसे select करना और add कर देना और intensity अगर आप मेरा फुराने वीडियोस देखते हो, तो आपको पता ही होगा हम हमेशा से 10 या 15 रखते हैं, तो मैं इसे 10 कर देता हूँ, अब जो है set set पर जो है black black सा नजर आ रहा है, इसे भी आप जानते है कैसे मीटाना है, effect पेनल पर जाओ, CC reptile वाले effect को search करो, जब यह मिल जाए, तो इसे आप इस pre-compose पर add कर देना, अब यहाँ चार values है, सभी को हम 100 से change कर देते हैं, एन इसके tilling वाले option पर आकर इसे unfold part set कर देंगे, और यह तभी work करेगा, जब यह top पर रहेगा, तो इसे move करके उपर ले जाना, पन देखा जाए, तो यह headline कुछ ज़्यादा ही बड़े हैं, इने मैं छोड़ा कर देता हूँ, तो at the end, यह कुछ ऐसा लगेगा, और बात यही खतम नहीं होती, मैं next video में यह hand animations आपको बनाने सिखाने वाला हूँ, तो अगर आपको यह सीखना है, तो मुझे subscribe कर देना, वीडियो चार दिन बाद आ जाएगा,